को यह एक है अगरे वेलकम्न टू गोफ अगरिकालचर सू गैस ऐसके लेक्शें नमबर ट्विंटी सिक्स में हम जो टॉपिक्स पढ़ेंगे वह इन कंटिनुवेशन है लेक्शें नमब 425 जिसमें हमने पढ़ा था कि जो ओर है लापिड कर ता उसमें हमने पढ़ा था कि फै उसमें पढ़ा था Lapidoptera के introduction के बारे में, उनके characters के बारे में, और उसमें पढ़ा था कि कौन-कौन से insects आते हैं, जैसे मैंने बताया था butterfly, और हमने फिर butterfly जो family है, ठीक है, उसके under five classification पढ़े थे, ठीक है, मतलब five different type of butterflies पढ़ी थी, उसी तरीके से आज हम इस lecture में पढ़ेंगे m पढ़ना, कि आपको चीजे बहुते इतम line to line याद नहीं रखनी है, लेकिन हाँ, आपको इससे ये फाइदा मिलेगा, कि आप इन insects से ये देख सकते हो, कि कौन से insect, कौन से crop को damage करते हैं, कि आपने इन insects के बारे में, पहले जरूर पढ़ा होगा, जैसे white flies, या फिर moth देख तो चलिए start करते हैं, सबसे पहला, मोद family का सबसे पहला जो member है, या फिर कह सकते हैं कि first family जो है, वो है सबसे पहले erecteday, या फिर arc today, ठीक है, तो इनको हम simple words में tiger moths कहते हैं, ठीक है, अगर इनके wings के बारे में बात करें, तो इनके wings के उपर आप देख रहे हो, spots हैं, जैसे tiger hair के उपर हम देखते हैं, ठीक है, या फिर spot कह सकते हैं, या फिर color band present होता है, इसलिए इनको हम tiger moths कहते हैं, ये basically क्या होते हैं, nocturnal होते हैं, nocturnal मतलब क्या हुआ, रात को, nisarcher, मतलब ये अगर food के लिए, travel के लिए generally, ये रात का time को prefer करते हैं, और light के towards ज्यादा attract होते ह हैं, अगर इनके larva के बारे हैं बात करें, तो ये densely hair हो सकते हैं, मतलब इनके larva के बहुत जादा hair present हो सकता है, जैसे woolly bear, जैसे हमने woolly bear देखा है, उस तरीके का, या फिर sparsely, sparsely कहने के मतलब है partially कह सकते हैं, partially या निक कम hair भी हो सकता है, example कि इसका black hairy caterpillar, अपने black hairy caterpillar देखा अभी होगा, ठीक है, तो ये हमारा first family हो गया, आर्क टीडे, जो second family है moth के अंदर, वो है, bombi seeday, ठीक है, bombi seeday इसका second family है, जिसको हम कहते हैं, silkworm moth, ठीक है, जो silkworm का moth होता है, वो इसी family के अंदर आता है, इसमें अगर हम बात करें, इनके antenna के बारे में सबसे पहले, special character है, तो आप इसमें antenna देख रहे हो, इसको अगर आपको जूम करके दिखा हूँ, तो आप इसके antennas को देखो, इसके उपर hairs present है, यहाप आप अच्छे देखोगे, तो इनके उपर hairs present है, और इस तरीके के antenna को हम कहते है, pectinate, ठीक है, तो pectinate क्या है, hairs है, जैसे हम देखते है कंग तो इनके उपर क्या होते है, bristles present होते है, वैसे ही, लेकिन यहाप बैपक्तिनेट मैंने लिखा है, यहाप बैपक्तिनेट, बैपक्तिनेट क्या है, एक जो shaft है, यानि एक जो antenna निकला हुआ है, उसके दोनों side जो होगा, क्या होगा, यह comb-like hairs present होगे, इसको कहते है, बैपक् होता है, ठीक है, और कह सकते हैं कि tuft of hair, tuft मतलब क्या है गुच्छा, जिनके साथ-साथ क्या होता है, dorsal horn भी present होता है, on the eighth abdominal segment, ठीक है, तो यह larva character होगे, अगर pupa के बारे बात करें, तो pupation occurs in a dense silken kakoon, मतलब यही kakoon है जिससे हम silk लेते हैं, ठीक है, जो kakoon होता है, kakoon silk के अंदर क्या हो जाता है, pupa होता है, ठीक है, उसी हम kakoon क्याते हैं, तो इसी से हम silk लेते हैं, इसलिसका नाम जो है, silkworm moths है, ठीक है, और pupa इनका बहुत important stage है, example, mulberry silkworm, हम जानते हैं, mulberry पे ही, हम silkworm को क्या करते हैं, गुरो कराते हैं, बॉम्बेक स्मूरी जो हो गया, important source of natural silk है, ठीक है, इसका जो third family है, वो है कोचली डीडे, ठीक है, कोचली डीडे, spelling है, c-o-c-h-l-i-d-i-d-a-e, इसका जो common name है, वो है slug caterpillars, इसमें आप यह जो देख रहो ना, यह आप जो stage देख रहो, यह larva का है, ठीक है, यह medium size moths होते हैं, with stouty build body, stouty मतलब कहने का मतलब है, stout की तरह, जैसे हाथी का सुड़ होता है, उसी तरीके का, ठीक है, लार्वा जो है reserbles करता है, slug की तरह, जैसे आप देख भी रहो, slug की तरह लग रहा है, यह larva, लार्वा जो होता है, thick होता है, short होता है, fleshy होता है, stout होता है, ठीक, लार्वा हेट के बारे बात करें, त के गेस में, elephant के के गेस में, वैसे ही, leg के बारें बात करें, तो जो thoracic leg है, वो छोटे-छोटे होते हैं, abdominal segment जो होते हैं, indistinct, abdomen पे जो segment है, उसको आप बाहर से distinguish नहीं कर पाऊगे, pro legs के बारें बात करें, तो वो absent होते हैं इसमें, poisonous hairs present होते हैं, इनके body पे, ठीक है, इनके body पे poisonous hairs present होते हैं, जिसको मैं बोलते हैं, utriculating hairs, ठीक है, अगर हम बात करें, pupa के बारे में, hemispherical with utricating hairs, इन पे भी utricating hairs होते हैं, बतलब आप देखो, यह utricating hairs का है, यह poisonous hairs हैं, बस इतना याद रखना है, ठीक है, इसका मंदब क्या हो, जो larva और pupa दोनों cover होते हैं, poisonous hairs है, example होगे, caster, slug, caterpillar, आप इसके उपर देख सकते हैं, उनके उपर क्या present है, hairs present है, जो की poisonous होती है, अब जो हमारा next है, यानि नाइन्थ नंबर, यह मैंने नाइन्थ इसलिए दिया है, क्योंकि हम 5 तक तो पढ़ किया है, butterfly की family में, और हमने 6 से start किया है, moth family, तो moth family में है, ज bénigne, labia पढ़क में, labia का तो labil palps टेफ का हeko है, labia एक part होता है, insect के mouth का, और उसमें extension होता है को THE palps कहते है, ठीक है 4 wings narrow होता है ठीक अब देख रहो पतली सी है elongated है wrapped around the body at rest अगर insect rest condition में तो wrapped body को चारो तरफ से घेर लेता है larva bores into root stems और crown of gramnesius plant जो भी gram family वाले plant है वो उनके root में stem में और crown region में यह present होता है अगर हम बात करें इनके example का तो sorgum stem borer इसका best example है ठीक है अब जो हमारा next है वो है I hope आपको इस चीज़े समझ में आ रही होंगी ठीक है अब जो हमारा next family है वो है गलेचीडे spelling है G-E-L-E-C-H-I-I-D-A-E इन में अगर हम characterize बात करें तो इनका जो four wings होता है trapezoidal shape का होता है ठीक है अब देखो यह जो four wings है इसका shape देखो trapezoid shape कैसा होता है देखो इस तरीके को shape को हम कहते है trapezoid ठीक है तो कुछ इस तरीके का structure है इनके इनके wings का ठीक है four wings का ठीक है और जो four wings होते है यह narrower than hind wings होते है ठीक one minute caterpillars के बारे में बात करें तो caterpillars bore into the seed tubers and leaves इसका example क्या है cotton pink ball worm मैंने बोला था नहीं बहुत important है cotton को बहुत ज़्यादा harm करता है ठीक है तो यह इसका example हो गया geometry day 11th number जो family है और इसमें अगर हम बात करें तो 6th number family है मौत में वो है geometry day इनका जो best example है वो है loopers loopers क्या होता है loopers ऐसे larva होते हैं जो अपने body को travel करते टाइम यह चलते टाइम लूप बनाते हैं ठीक है उनकों कहते हैं loopers तो इन में अगर हम characters के बारे में बात करें तो both pair of wings are angular and thin ठीक है इनके जो four wings और जो hand wings है वो दोनों पे जो हैं angular होते हैं थीन होते हैं पतले होते हैं larva naked elongate and productive resembles to twigs और stems कैने का बतला है जो larva होता है naked है elongated है तो इसलिए अपने आपको protection के लिए वो twigs और stems के असारा लेते हैं अपने आपको protect करने के लिए pro legs अगर बात करें तो two pairs present in the sixth and the tenth segment और कौन से abdomen के it works by drawing the posterior part of the body close to the thorax the body forming a loop कहने मतलब है मालो ये लंबा सा looper है ठीक है larva है तो अपने body के पीछे वाले को क्या करता है खीच के posterior part को जो होता है body close लाता है thorax के पास और वो एक loop form करता है इसलिए इनके जो insects होते हैं उनको loopers कहते है it is also called inch warm क्योंकि ये inch inch को कैसे करते हैं जब जब भी वो चलता है तो एक एक exactly ऐसा नहीं कि वो length inch wise चलता है कहने मतलब ऐसा लगे है कि जैसे एक एक inch को नापता हुआ चल रहा है इसलिए इनको inch warm कहते हैं क्योंकि मैं जैसे reason तो दे दिया ठीक है तो यहापे क्या लिखा है it is also called inch warm ठीक है देखो यहापे लिखा हुआ है measuring warm and earth measure ठीक है इसका inch warm भी measuring warm भी कहते है और earth measurer भी कहते है एक्जेम्पल T looper ठीक है मैंने इसका scientific name दे दिया है आप याद रखना इस PPTA mention नहीं किया गया है जितने भी scientific name है वो italics में होने चाहिए ठीक है यह चीज़का अब ध्यान रखना जो next family है वो है lime and today ठीक है इसके जो mods होते हैं वो तुसक mods कहते हैं उनको ठीक है T.U.S.S.O.C.K. mods इन में जो antenna होता है bipactinate जैसे मैंने पहले बताया था कॉम-like structure होते हैं एक जो हमारा soft है उसके दोनों तरफ इनके hair-like structures निकले होते हैं लेक्स अगर बात करें clogged with woolly hairs इनके legs के उपर भी hairs present होते हैं female जो है female is provided with a tough tough anal hairs इनके anal region में female के hairs present होते हैं larva is densely hairy अगनके larva के बारे में देखें यह देखो इनका larva है जो kid बहुत जादा hair present होता है इनके उपर ठीकर यह hairs इनका protective function के लिए responsible है example caster hairy caterpillar ठीकर आप में फिर साइंटिफिक नेम देख रो यह भी italics में होनी थी अब जो next है 13th number वो है noctuidae यह जो family है इसका जो common member है वो है noctua moths ठीक है तो अगर इसमें हम बात करें noctua moths के बारे में तो they are medium sized and stoutly build moths ठीक है they are nocturnal राप में निकलता है attracted to light जसे मैंने पहले ही बताया हुए दूसरे में भी ठीक है labial palp is well developed labia का जो extension है वो अच्छे से develop होता है in insects में same sized cauchets on the larval prolex cauchets क्या है बस यह धानकना कि वो extension है जो की curved होता है ठीक है legs पे hair present होता है जो की curved होता है arranged है na semi circle some larval semi loopers loopers कहने का मतलब है कि complete body loop में convert हो ठीक है semi looper कहने का मतलब है कि complete body loop में convert नहीं होता है half of the body जैसे माल लो अगर हम loopers के बारे में बात करेंगे तो loopers ऐसे हो जाएंगे इनकी body थी वो complete head यहाँ पे है पूरे body का loop बनाया यहाँ पे इनका posterior part है ठीक है semi loopers यहाँ पैसे है हो सकता है head यहाँ से रहे इतने ही body का loop बने ठीक है तो यह loopers हो गए और यह हो गए semi loopers I hope यह चीज़े समझ में आ रही होंगे आपको ठीक है तो यह हो गए knock today ठीक है तो यह चीज़े आपको मैंने बता दी कि इनका जो कुछ लार्वा होता है वो semi loopers में होता है यह त्री और फोर पेर्स ऑफ दी प्रोलेक्स जो होते हैं वही उनके loop बनाने में help करते हैं लार्वा attack the plants during night ठीक है लार्वा of some species remain concealed beneath the surface of the ground और liter on the surface during the day दिन बर कहा रहेंगे surface of the earth और the liter के नीचे and feed on the plant during night और plant के उपर रात को चड़ेंगे अपने खाने के लिए तो यह इनका हो गया knock today का अब 14th नंबर पे है इनके और भी characters है they are often cut small seedling close to the ground and hence they are called cutworms यह क्या करते है small seedlings को करते है cut ठीक है इसी रिनको बोलते है cutworms example tobacco cutworms यह रहें इनके images अब जो 14th नंबर पे है वो है petrofoeridae इसके जो moths है उनको plume moths कहते है they are small lightly build moths four wings और बात करे तो elongate with two or four cleft or feasers इनके wings में अब देखो fishers, grooves हैं ठीक है तो यह इनका special character है hind wings have three divisions hind wing का तीन division है ठीक है legs अगर बात करे तो long होते हैं आप इनके legs देख रहे हो long है ठीक है cylinder है armed with prominent tbl spurs spurs जो होते हैं leg के उपर present होते हैं hairs ठीक है उनको ही कहते है hair like structures example red gram plume moth जो 15th number family है जो 15th number family है moth family के वो है pyroostidae pyroostidae ठीक है इसमें अगर हम देखे तो proboscis is vestigial in many species ठीक है proboscis क्या होता है उनके mouth का extension है labial palp is snout like ठीक है labial lab मैंने पहले बता दिया है larval habitat habitat varies may live among aquatic plants and bore into the stem remains in the silken web among spoon plant parts कैने का मतलब है कि larva का habitat है वो depend करेगा वो vary करता है ठीक है aquatic plant में भी रह सकते हैं यह फिर stem में bore कर रह सकते हैं ठीक है some larva are aquatic and gill breathing कहाने का मतलब क्यों में gills present होता है for respiration example जैसे देखो rice plant में हो सकता ऐसा larva ठीक है कि अगले उसमें जानते हैं पूरा paddling करना होता है बहुत water का requirement होता है example rice stem borer ठीक है आप यहां पर देख रहो इनके larval stage को और यहां पर देख रहो adult अब जो 16 नंबर पर है वो है saturnidae ठीक है इनके जो examples उनको moon moths कहते हैं giant silk warm moths कहते हैं ठीक है दिखने में तो इनके adult बहुत प्यार लगता है लेकिन यह बहुत ज्यादा plant को loss करते है their large side moth antenna bipactinate होता है ठीक है मैंने पहले discuss कर दिया है यह जो mention है आप यह देख लाए यह आई spot नहीं होना चाहिए था यह है कि जो उनका wings है उनके उपर eye spot present होते हैं ठीक है transparent eye spot present होते हैं उनके wings के उपर ठीक है near the center of each wing the spots are either circular ठीक है और crescentive larva is stout and smooth with scully cocoon is dense and firm ठीक है example जो होगा तूसर silk worm ठीक है यह इसका हो गया हमारा image next जो 17th number पे है ठीक है वो यह स्पिंगीडे hawk moths कहते हैं ठीक है horn worms कहते हैं they are large size southly built moths antenna जो होता है thick towards middle ठीक है इनका जो antenna होता है towards middle क्या होता है thick होता है hook that the tip proboscis is very long four wings elongated होते हैं pointed होते हैं hind wings reduced with मतलब reduced width क्यों होते हैं ठीक है अगर बात करें इनकी flying capacity के बारे में तो यह powerful flyers होते हैं larva smooth with mid dorsal horn यानि anal horn भी इन में ही present होता है जैसे मने female के में पढ़ा था भी कुछ दिर पहले female में उनके anal region के पास hairs present होते हैं वैसी anal horn से यह present होते है on the eighth abdominal segment ठीक है pupation बात करें जब मतब pupa का formation takes place in the earthen cells ठीक है proboscis में भी enclosed in a separate seat marking present on the thorax of the adult moth resembles human skull ठीक है जो thorax region पे adult moth के जो marking present है वो human skull की तरह होता है example that's head moth ठीक है कंकाल के सर की तरह दिखता है यह मतलब इनका नाम जो है उसी लिए पड़ा है ठीक है तो यह हमारा जो swingy day है यह यानि 17th जो हमने भी discuss किया है यहां तक हमने moth family discuss किया और जो last है वो skipper's family skipper's में ऐसे insects आते हैं जो कि कुछ देर तक fly कर पाते हैं ठीक है फिर उन्हें बैठना पड़ता है ठीक है तो उसमें बस एक ही family आती है skipper's family में एक ही है ठीक है उसको हम लोग बात करें हेसपरीडे हेसपरीडे इनके एंटीना जो होते हैं widely separated at the base dilated apically to form a gradual club एंटीना अगर बात करें तो apically prolonged beyond the club into a hook small recurve point देखो ही मैंने तो sentence पड़ दिया कहने का मतलब इत नहीं है कि एंटीना जो है widely separated है base के पास से अलग ज्यादा दूरी है उनके पास ठीक है dilated है apically मतलब जो apical end है वहाँ पर कहा है dilated है ठीक है और वो dilated है नहीं चौड़ा तो वो एक club like structure बनाते है नॉब like structure बनाते है ठीक है wings के बारे बात करें तो comparatively small है often जो they held partially open at rest कहने का मतलब है कि small है और often held partially open at rest ठीक है flight जो है वो erratic है and darting है larva जो है उनका head large होता है construction beyond the head present होता है ठीक है tappers toward both extremities यानि दोनों side से वो tappered होते हैं often concealed in the host folios example rice skippers ठीक है तो यह हमने Lapidoptera के complete तीनों families के बारे में discuss कर लिया है तीनों जो butterfly families, moth families and skipper families के बारे में discuss कर लिया है I hope आज का आपको lecture समझ में आया होगा और किसी को यह कुछ दिक्कत है तो आप हमारे comment section जरूर पूछना आप साथ-साथ हमसे telegram channel में जुड़ो जहां पे आपको हर lecture की pdf कुछ भी mcq होता है कुछ भी doubt होता आप वहां ही पूछ सकते हो third thing कि आप हमारे instagram channel को भी follow कर लो जहां पे आपको हर update मिल जाएगी और साथ-साथ आप instagram channel पे हमारे different mcqs को भी attempt कर सकते हो जो हम वहाँ पे daily update करते हैं thanks for watching this video till then stay tuned और किसी को भी इस lecture video चाहिए आप हमारे telegram channel से इसे download कर लो तो चले मिलते है next lecture में bye bye